नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल Acharya jagendra Mishra में। दोस्तों आज हम बात करेंगे आज के मिथुन राशि के दैनिक राशिफल के बारे में, लेकिन उससे पहले बात कर लेते हैं आज के पंचांग के बारे में। 18 अक्टूबर 2021 सोमवार का दिन है और अश्विनी मास शुक्ल पक्ष त्रयोदशी तिथि है। नक्षत्र की बात करें तो आज पूर्व भाद्रपद है और अभिजीत मुहूर्त आज दोपहर ग्यारह बज के छत्तीस मिनट से लेकर दोपहर बारह बज के चौबीस मिनट तक रहेगा। आज का सूर्योदय सुबह छः बजकर सात मिनट पर और चंद्रमा की स्थिति है मीन राशि पर। आज का जो अशुभ समय होगा वह तकरीबन रात्रि आठ बजकर दो मिनट से लेकर रात्रि नौ बजकर दस मिनट तक रहेगा। इस अशुभ समय में कोई भी शुभ और नए कार्य की शुरुआत न करें, नहीं तो विघ्न बाधाएं आ सकती है। अब बात करते हैं आज के मिथुन राशि के दैनिक राशिफल की, और ये प्रेडिक्शन चंद्र राशि पर आधारित है। मिथुन राशि के जातकों, आज का दिन थोड़ा सा भारी है। आज आपको कई कामों में रुकावट आने की चिंताएं परेशान कर सकती है, ऐसी संभावना बन रही है। इसलिए मिथुन राशि के जातकों थोड़ा सा संभल के रहने की जरूरत है, क्योंकि मिथुन राशि के जातकों आज 18 अक्टूबर का जो दिन है आपके लिए थोड़ा मुश्किल भरा हो सकता है। तो इसलिए आपको ना तो किसी को लेन देन करना है और ना ही पैसे का, खासकर पैसे का लेन देन बिल्कुल ना करें। किसी से उधार ना लें और ना देने की सोचें। हालांकि आज अपने खर्चों पर थोड़ा सा नियंत्रण बनाए रखें मिथुन राशि के जातकों, क्योंकि खर्चों की वजह से भी थोड़ी सी मानसिक चिंताएं आपको परेशान कर सकती है। मिथुन राशि के जातकों, उधार कर्जा अगर आपने पहले से लिया हुआ है किसी से तो वो आपको परेशान कर सकते हैं, बार बार आपसे मांगने आ सकते हैं, इसलिए थोड़ा सा यहाँ पर ध्यान रखना होगा। मिथुन राशि के जातकों, नौकरी जहाँ करते हैं, जहाँ जॉब करते हैं, वहाँ पर अपने स्टाफ के साथ और अपने जो अधिकारी हैं, उच्च अधिकारी हैं, उनके साथ किसी बात को लेकर अनबन और किसी बात को लेकर मतभेद पैदा हो सकता है। जमीनी प्रॉपर्टी के मामले में कुछ परेशानी आ सकती है, इसलिए लेन देन आज ना करें। अगर आपने पहले से निवेश किया हुआ है मिथुन राशि के तो, तो लाभ होगा, लेकिन नए सिरे से आप कहीं पर भी निवेश करने के लिए ना सोचें। मिथुन राशि के जातकों, आज करियर में कुछ परेशानी हो सकती है, कुछ दिक्कतें हो सकती हैं। आज छात्रों को भी थोड़ा सा यहाँ पर मेहनत करने की आवश्यकता होगी, पढ़ाई पर फोकस बनाए रखने की कोशिश करनी होगी, घूमने फिरने से बचना होगा। अगर आप पढ़ाई लिखाई पर फोकस नहीं करते हैं, ध्यान नहीं देते हैं, तो मिथुन राशि के जातकों आपके मन के मुताबिक आपको रिजल्ट भी प्राप्त नहीं होगा। आज आपको अपने सीनियर छात्रों का कहना भी मानना होगा, उनके साथ कुछ बेहतर सलाह लेते नजर आएंगे और उनके साथ कुछ अच्छे बातों पर सलाह मशवरा होती नजर आएगी। घर परिवार की बात करें तो आज घर परिवार में बड़े बुजुर्गों का हालांकि साथ मिलेगा। आज आपको किसी बात को लेकर समझाइश दे सकते हैं और अगर ऐसा होता है तो यकीनन आज आपको लाभ होगा। आज जो ठेकेदार वगैरह हैं, जो यानी कि ठेकेदारी का काम करते हैं, उन्हें कोई खास दिक्कत तो नहीं आएगी, लेकिन फिर भी धन के मामले में थोड़ा सा सावधान रहें। किसी पर भी ज़्यादा आप भरोसा आज के दिन मिथुन राशि के को ना करें और कोई भी महत्वपूर्ण फैसला लेना चाहते हैं तो सोच समझ कर लीजिएगा मिथुन राशि को आज के दिन, और एक्सपर्ट से सलाह लेकर ही करिए। और फाइनेंशियल प्लानिंग अगर करते हैं तो एक्सपर्ट से सलाह लें, बड़े बुजुर्गों से सलाह सलाह लें, माता पिता से सलाह लेकर ही आपको काम करना होगा मिथुन राशि के जातकों।
मिथुन राशि के जातकों, आज आप अपने काम को लेकर थोड़ी अगर चिंताएं हैं तो आज आपको निश्चित तौर पे गायत्री मंत्र का जाप करना चाहिए। और अगर बहुत ज़्यादा परेशानी है तो आपको महादेव, चूंकि सोमवार के दिन महादेव का दिन है, तो आज आपको 18 अक्टूबर दिन सोमवार के दिन निश्चित तौर पे महादेव को एक लोटा जल जरूर अर्पित कर देना चाहिए। इसे एक लोटे में आप थोड़ा सा चावल और थोड़ा सा मिश्री डाल के अर्पित करें तो आपकी मनोकामना महादेव जरूर पूर्ण करेंगे। तो मिथुन राशि को दिन की शुरुआत आप जरूर करें तो लाभ होगा। साथ ही कई ऐसी संभावनाएं बनी आ रही है जिसमें आपको घाटा, जैसे कि आपने अगर पहले से बिजनेस व्यापार में कहीं पर निवेश किया हुआ है तो घाटे आने की संभावना बनी हुई है। कोई महत्वपूर्ण डील आपके हाथों से अचानक जा सकती है। आज आपको वाहन संबंधी चीज़ों से परेशानी हो सकती है, ड्राइविंग कम करें, आज ज़्यादा आप यात्रा ना करें, नहीं तो चोट चपेट लगने की संभावना मिथुन राशि को बनी रहेगी। लेकिन यहाँ पर ध्यान रखेगा, नए वाहन की अगर खरीदारी कर रहे हैं तो थोड़ा सा आप संभल के चलाइएगा। हालांकि बैंकिंग के क्षेत्र से आपका लोन वगैरह मंजूर होगा, जो कि मिथुन राशि को आपके आर्थिक स्थिति और आपके वित्तीय मामलों में थोड़ा सुधार देखने को मिलेगा। रुका हुआ फंसा हुआ धन प्राप्त होगा, लेकिन आपको प्रयास करना होगा। आज आपको ज़्यादा से ज़्यादा कोशिश करनी होगी मिथुन राशि को, तभी आपका यह रुका हुआ फंसा हुआ धन प्राप्त होगा। लॉटरी सट्टा के चक्कर में बिल्कुल ना पड़े, लॉटरी सट्टा से दूरी बनाए रखें। शेयर मार्केटिंग के क्षेत्र में अगर पहले से अगर आपने मिथुन राशि को धन निवेश किया हुआ है तो लाभ होगा, नए सिरे से आपको लाभ नहीं मिलता नजर आएगा। और मिथुन राशि के जातकों, आज अपने पड़ोसियों के साथ भी बेहतर संबंध बनाए रखने की कोशिश करें तो बेहतर होगा। आज आप कुछ बड़े फैसले अगर लेना चाहते हैं तो आज आप बिल्कुल उन्हें टाल दें, आपके लिए ज़्यादा अच्छा रहेगा। मिथुन राशि के जातकों, कहीं भर कहीं पर भी किसी भी तरह के कोई भी लिखा पढ़ी के मामले में सोच समझ कर ही आप पढ़ लिख कर ही दस्तक करें, क्योंकि यहाँ पर धोखा होने के योग बने हुए हैं मिथुन राशि जातकों। क्योंकि हमने पहले ही कहा है आज बड़ा संकट यानी आज के दिन थोड़ा सा भारी है। हालांकि ज़्यादा चिंता करने की आवश्यकता नहीं है, जीवन साथी का भरपूर सहयोग मिलेगा, जीवन साथी से साथ मिलेगा और जीवन साथी के साथ काफ़ी ज़्यादा अच्छा वक्त बिताएंगे और उनके साथ काफ़ी अच्छा वक्त बीतेगा। संतान संबंधी चीज़ों में खुशखबरी मिल सकती है। हालांकि बेवजह जो चिंताएं हैं उन्हें ज़्यादा कम करने की कोशिश करें, ज़्यादा आप उनको बढ़ाएं ना, क्योंकि देखिए बेवजह आप चिंताएं ना करें, ज़्यादा सोचे विचारें ना, जो काम आप करना चाहते हैं उसे सही समय पर पूरा करें। दसम भाव पे चंद्रमा गोचर कर रहे हैं तो उतना ज़्यादा खराब तो नहीं है, लेकिन कुछ मामले में आपको फ़ायदा होगा। खासकर यहाँ पर आपको संतान की तरफ से कोई कामयाबी मिल सकती है, लाभ हो सकता है, संतान आपके कामों में आपकी मदद कर सकते हैं। जीवन साथी का सहयोग प्राप्त होगा आज के दिन मिथुन राशि के आपको। वहीं लव पार्टनर की बात करें तो लव पार्टनर के साथ किसी बात को लेकर अनबन या थोड़ा सा मतभेद पैदा हो सकता है, इसलिए थोड़ा सा यहाँ पर मिथुन राशि के को थोड़ा सा ध्यान रखना होगा। जल्दबाजी में कोई भी कदम या कोई भी आप निर्णय ना लें। मिथुन राशि के आज स्टूडेंट के लिए पढ़ाई लिखाई पर बहुत ज़्यादा फोकस बनाए रखने की जरूरत है। पढ़ाई लिखाई पर किसी भी तरह की कोई भी लापरवाही न करें।
ध्यान रखिएगा। और साथ ही आज विदेश की यात्राएं हो सकती हैं, लेकिन यात्रा करते समय मिथुन राशि के अतिरिक्त सावधानी बरतें, चोट चपेट न लग जाए तो आपको या फिर आपकी कीमती चीज़ खोने खोने का डर बना रहेगा। हालांकि जो विदेश में रहते हैं मिथुन राशि के उन्हें नई नौकरी लगने की संभावना और नई जॉब में यानी कि लाभ होगा, साथ ही बिजनेस व्यापार में लाभ होगा। लेकिन कहीं पर भी कहीं किसी को भी पैसा उधार कर्जा ना दें, खासकर नए सिरे से कहीं पर भी निवेश ना करें, लॉटरी सट्टा से दूरी बनाए रखें। जमीन प्रॉपर्टी वगैरह में पहले से अगर आपने निवेश किया हुआ है या फिर आप रियल एस्टेट कंस्ट्रक्शन से जुड़े हुए हैं तो लाभ आपको जरूर मिलता नजर आएगा। साथ ही धन से लेकर कोई महत्वपूर्ण आज यानी कि नुकसान कहीं ना हो जाए, इसलिए थोड़ा सा सोच समझ कर ही आपको निर्णय और फैसले लेना होगा मिथुन राशि को। तो मिथुन राशि को आज आपको यानी कि थोड़ा सा सोच समझ कर ही चलने की आवश्यकता होगी। पड़ोसियों के साथ भी बेहतर संबंध बनाना होगा। राजनीति में आपको हालांकि यहाँ पर जुड़ाव हो सकता है, लगाव हो सकता है, बड़ी जिम्मेदारियाँ बढ़ सकती है। साथ ही समाज में कुछ महत्वपूर्ण काम कर सकते हैं, महत्वपूर्ण योगदान दे सकते हैं, लोगों के प्रति आपकी सहानुभूति रहेगी। आप अपनी वाणी से लोगों को प्रभावित करेंगे, कुछ महत्वपूर्ण काम को अपनी वाणी के द्वारा भी करवाते नजर आएंगे मिथुन राशि के जातकों। मिथुन राशि के जातकों, अगर अभी तक किसी काम में आपको परेशानी चल रही थी, रुकावटें चल रही थी, तो आज अगर आप प्रयास करेंगे तो लाभ होगा, लेकिन मेहनत ज़्यादा करनी पड़ेगी मिथुन राशि के जातकों। इसलिए मिथुन राशि के जातकों थोड़ा सा आज आपको संभल के चलने की आवश्यकता होगी। कहीं पर किसी पर भी अजनबी लोगों पर खासकर भरोसा ना करें। बड़े अधिकारियों से संबंध बेहतर बनाएं, अपने करियर को लेकर काफ़ी सजग रहें। नई जॉब लगने की उम्मीद नहीं रहेगी तो इसलिए चिंता करने की आवश्यकता नहीं, धैर्य से काम लें। अगर एक बार नहीं है तो दोबारा फिर से ट्राई करें तो मिथुन राशि को सफलता आपको जरूर मिलेगी। बार बार कोशिश करते रहें, सफलताएं जरूर मिलती नजर आएगी। कोशिश करने से ही कामयाबी मिलती है, इसलिए मिथुन राशि को अपने कामयाबी यानी कामयाबी प्राप्त करने के लिए कोशिश में लगे रहिए। तो मिथुन राशि के जातकों आज आपका शुभ रंग रहेगा यहाँ पर आसमानी कलर और भाग साथ निभा रहा आपका तकरीबन 69%। तो दोस्तों ज़्यादा तो वीडियो को लाइक जरूर करें, नए तो चैनल को सब्सक्राइब करें और इसे शेयर करिए। जय शनिदेव।